गाइस, इंडिया के स्क्वाड का अनाउंस हो गया है श्रीलंका टूर के लिए, जहां पे वो तीन टी ट्वेंटी मैचेस और तीन ओडीआई मैचेस खेलेगी। ओके, तो काफ़ी यंग टीम है। लोगों को लग रहा था कि यंगस्टर्स तो होंगे, लेकिन इतने ज़्यादा यंगस्टर्स, ओके, और इनमें से कुछ यंगस्टर्स ने तो एक आईपीएल सीजन या फिर आ, दो आईपीएल सीजन ही खेला है। ओके, तो आपको स्क्रीन पे टीम दिख ही रहा होगा। ओके, Shikhar Dhawan कैप्टन है, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी पॉडकास्ट एपिसोड बना चुका था कि Shikhar Dhawan को ही बनना चाहिए, क्योंकि हमने ज़्यादातर बॉलर्स और ऑलराउंडर्स को कैप्टन बनते हुए देखा नहीं है। तो हार्दिक पांड्या और Bhuvneshwar Kumar जो ऑप्शंस थे वो तो ऑलरेडी एलिमिनेट हो गए थे। तो Shikhar Dhawan कैप्टन है, Bhuvneshwar Kumar वाइस कैप्टन है और काफ़ी ज़्यादा यंग टीम है। आपको Devdutt Padikkal दिखेंगे, Ruturaj Gaikwad दिखेंगे, पृथ्वी शॉ दिखेंगे, आपको Chetan Sakariya दिखेंगे, आपको कृष्णप्पा गौतम दिखेंगे, राइट। तो यंग टीम है और काफ़ी एक्साइटमेंट से भरी हुई टीम है। ओके, श्रीलंका उतनी मजबूत टीम है नहीं, तो लोगों को लग रहा था कि ये उतना एक्साइटिंग टूर्नामेंट होगा नहीं, लेकिन काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग टूर्नामेंट होगा अब, क्योंकि यंगस्टर्स से भरी है और देखना पड़ेगा कि ये यंगस्टर्स कैसे परफॉर्म करते हैं। ये दिखाती है कि इंडिया अपनी बेंच स्ट्रेंथ कितनी मजबूत करना चाहती है। ओके, हमने ऑस्ट्रेलिया के टूर पे देखा कि इंडिया की बेंच स्ट्रेंथ ऑलरेडी कितनी मजबूत है। ओके, तो ये ध्यान में रखकर ये टीम बनाई गई है कि वो आने वाले टी ट्वेंटी फॉर्मेट, आने वाले ओडीआई फॉर्मेट में अच्छा परफॉर्म करेंगे। ओके, तो इंडिया की बेंच स्ट्रेंथ काफ़ी मजबूत होने वाली है इसके बाद, और देखना पड़ेगा कि ऐसे प्लेयर्स जिनकी लोग उम्मीद कर रहे थे कि इंडिया टीम में डेब्यू होना चाहिए, उनका होगा और वो कैसा परफॉर्मेंस करते हैं, ये भी देखना काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा। ओके, तो बहुत ही यंग टीम है और बहुत ही मज़ेदार टूर्नामेंट होने वाला है। ओके, तो बस यही चीज़ आपको बता बतानी थी। आई होप कि आपको ये टीम और ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.